पंजाब जाने की अपनी टिकट्स भी करानी है, तो जो भी थोड़े बहुत रास्ते के काम होंगे वो कर लेंगे। और।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी एकदम ठीक होंगे। अच्छा चलो मान लेते हैं कि पेपर अभी बच्चों के चालू है वहाँ पे। अ, जैसे कि हमारी बहुत सारी बहनें हैं, फ्रेंड है, तो मुझे उस तरह से पता चला अ, पता चला कि वहाँ पे पेपर चालू है। तो चलो मान लेते हैं पेपर तो ख़त्म हो जाएंगे अभी, लेकिन इनके पास में इतने पैसे कैसे आते हैं, कहाँ से आते हैं, आप लोग खुद बताओ। चलो इसका तो पता है कि ये लुटेरी दुल्हन की तरह एक डायन औरत है, लेकिन ये Dilbar है, Babar है, इनकी फैमिली, ये भिखारियों के पास में इतने पैसे कहाँ से आ रहे हैं? इन लोग ऐसा कौन सा काम कर रहे हैं? इन लोग ऐसी क्या मतलब गेम खेले हैं जो भिखारियों को सोने के लिए घर नहीं था, रोड पे सोते थे, वो लोग यहाँ से आते वहाँ घूमने जा, वहाँ से आते वहाँ घूमने जा। तो ये माजरा क्या है सारा? तो इसको थोड़ा सी डिस्कस करेंगे और अच्छे से डिस्कस करेंगे इसको। और रही बात पिटारा की, तो पिटारा को तो गांव में बड़ी तकलीफ़ होती है। पिटारा को तो गांव में बहुत ज़्यादा मतलब लोग नापसंद करते हैं, इसको तकलीफ़ देते हैं, इसको कोई भी ससुराल वाला अच्छा नहीं है। तो फिर ये गांव क्या करने जा रही है? ना जाए ना। या असलियत, अब जैसे कि मैंने देखो अपनी पिछली वीडियो में बताया था ना कि इसका ना कंटेंट चल नहीं रहा, तो अभी ये जो प्रॉपर्टी वाला कंटेंट है ना वो लेकर आएंगी और साथ साथ में घसीटेंगी कौसर को। इसके लिए अब ये जा रही है गांव, क्योंकि लोग गए हैं भूल कौसर को, और ज़्यादा दिन अगर लोगों ने कौसर को याद नहीं दिलाई इसने तो फिर कौसर के ऊपर से सभी का इंटरेस्ट ख़त्म हो जाएगा। इसके लिए अब ये गांव जा रही है, कौसर को बुलाएंगी, कौसर को दिखाएंगी, फिर आहिस्ते आहिस्ते ड्रामा करेंगी ना कि कौसर की माँ आई थी, कौसर ने और उसकी माँ ने मिलके मुझे बद्दुआएं दी, और फिर उनकी बद्दुआ मुझे ऐसी लगी ऐसी लगी कि मैं जीजा के साथ पकड़ी गई। मैंने ऐसा महसूस किया कि मैं बीच रोड पे बिना कपड़ों के खड़ी हूँ और लोग मुझे जूते और चप्पल फेंक के मार रहे हैं। याद आई सितारा तुझे कितनी बुरी बद्दुआ लगी, क्योंकि तूने उसके ऊपर झूठ इल्ज़ाम लगाया था ना बद्दुआ का, तो वो सच में लग गई। इसके लिए कहते हैं कि किसी को बद्दुआ देना या किसी के ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगाना, अगर झूठ रहेगा ना तो वो पलट के हमारे ही ऊपर आता है। तो जो सितारा के साथ हुआ ना, इसने किसी और के लिए खड्डा खोदी थी और खुद गिर गई। अच्छा ये जो टिकट करवाने और आटा ये वो लेने के बहाने ये जो बाहर निकली थी, और फिर ये इतना मचल रही थी, इतना मचल रही थी कि वाईफाई ख़त्म हो गया है, इसके लिए मैं टिकट करवाने जा रही हूँ तो अपलोड करके आ जाऊँगी वीडियो, और वाईफाई के पैसे भी भर के आ जाऊँगी, ये कर लूँगी वो कर लूँगी। लेकिन इसकी असल कहानी क्या थी, इतना मतलब बाहर निकलने की और होंठ ऐसे मोटे मोटे लेके और सुबह सुबह थोबड़ा लेके जाने की। आप लोगों ने देखा इसका दिल ही नहीं लग रहा था, इसको पता चला ना कि Dilbar आ गया है, इसके लिए इसका दिल नहीं लग रहा था, इसके लिए ये भाग भाग के गई है Dilbar से मिलने के लिए। लेकिन क्या ही कहे यार कि मतलब इनके रिश्ते इतने गंदे हैं। अच्छा मैं Dilbar के साथ में इसको जोड़ती हूँ ना तो कुछ लोग कहते हैं कि ये रिश्ता है वो रिश्ता है, तो बस मैं यही कहूँगी कि थोड़ा सी वेट करिए, या हो सकता है थोड़ा ज़्यादा भी करना पड़े, क्योंकि जब तक कि वो यार बना हुआ है और दलाल बना हुआ है ना तब तक, जिस दिन उसकी दलाली से वो हटेगा ना और उसको इश्क में धोखा मिलेगा ना सितारा के साथ, जो कि उसकी फितरत है मर्दों को धोखा देना, उस दिन ये Dilbar आके खुद बताएगा। और रही बात इस बात की पुख्ती की, तो ये पुख्ती हो मतलब पुख्ता हो गई है, मतलब पक्का हो गई है ये बात, पता चल गया है कि सच में इसका और Dilbar का भी अफेयर है और इसके proof बहुत जल्दी आने वाले हैं, बहुत जल्दी। बस आप लोग थोड़ा सी वेट करें, इसका भी proof आने वाला है। और ये इतना मर मर के ना Dilbar के लिए सुबह सुबह उठ के भागी थी, वरना ये पिटारा शाम को चार बजे उठने वाली, वो सुबह दस बजे उठ के भागेंगी नहीं ना, वो Dilbar के लिए गई थी। और Dilbar का एटीट्यूड देखा है, पहले Dilbar कैसे था, उसके कुत्ते के जैसा उसके आगे पीछे आगे पीछे घूमता था, लेकिन अब Dilbar का एटीट्यूड देखो सितारा के साथ ऐसा है जैसे कि एक हस्बैंड का अपनी वाइफ के साथ में एटीट्यूड रहता है ना, वैसा वो एटीट्यूड रखता है। मतलब थोड़ा सी जैसे सभी हस्बैंड नहीं रखते, जैसे जो थोड़े से मतलब ये रहते हैं ना कि हाँ मैं बड़ा तू छोटी, ये जो लोग सोचते हैं ना, उसमें का एटीट्यूड रखने लगा है Dilbar. थोड़ा गौर करना आप लोग, आप लोगों को भी लगेगा कि हाँ ये बात सही है। तो वो इतना एटीट्यूड क्यों रखने लगा है, क्योंकि ये पूरी तरह से लोग का अफेयर है ना अब एकदम चालू हो गया है पूरी तरह से। इसीलिए तो गोचू ने Dilbar को भेज दिया और खुद वहीं मरा पड़े और कुछ सामान भेज दिया Dilbar के हाथ पे, जिसको लेके ये इतना खुश हो रही थी जैसे इसके पास में कभी कुछ है ही नहीं, कुछ था ही नहीं। और Dilbar को देख के सितारा इतना खुश हुई है, इतना खुश हुई है, जितना खुश मुझे लगता है वो एजाज़ और असगर भाई के लिए हुई थी, उतना ही खुश वो Dilbar के लिए हुई। और इस बात के proof बहुत जल्द मिल जाएंगे। चलो थोड़े बहुत मैं आप लोगों को बता देती हूँ, आप लोग इस बात के ऊपर गौर करें। जो औरत अपनी सगी बहन की नहीं हुई, सलमा ने जब उसका एक चैनल डिमोनिटाइज हो गया था तो उसने खाली न्यू चैनल को कम्युनिटी पे लगाने कहा था, लेकिन इसने नहीं लगाई। इसने अपनी माँ को इतना बदनाम किया, इसकी माँ के ऊपर इतनी बातें हुई, लेकिन इसने कभी अपनी माँ के बारे में आके नहीं बोली कि नहीं मेरी अम्मी के बारे में ऐसी बातें मत करो, है ना। कभी अपने भाइयों का चैनल इसने कम्युनिटी पे नहीं लगाया, ना ही तो ये कभी किसी की मदद करती है। नदीम का लड़के की हालत ऐसी है कि उसकी मदद करना बनता है, लेकिन ये नहीं करती। और ना ही तो कभी अपनी माँ को इतने पैसे भिजाए। और सलमा की तो बात ही नहीं करूँगी यहाँ पे, क्योंकि ये सलमा को खुद लूटती रही है, ये क्या सलमा को देंगी। और ना ही इसने नैना की, ना कभी किसी की भी इसने पैसे की मदद नहीं की। आप लोग इस बात के ऊपर गौर करो कि ये Dilbar का कम्युनिटी पे वीडियोस भी बराबर लगाती है, ये Dilbar वालों को पैसे भी बराबर देती है, घर लेने के लिए, गाड़ी लेने के लिए। कहीं पे भी ये जाएंगी ना तो Dilbar के बिना नहीं जाती। Dilbar इसको कश्मीर में भी साथ चाहिए, Dilbar इसको दुबई में भी साथ चाहिए, Dilbar इसको गांव जाएंगी जब भी साथ चाहिए। तो मेरे ख्याल से इतने proof काफ़ी है, लेकिन जो दिखाने वाले proof है ना वो भी बहुत जल्द आ जाएंगे, बस थोड़ा सी वेट करिए।
व्लॉग अपलोड करना था, इस वजह से मैं <laughs> यही समझ लो तुम्हारी याद मुझे ले आई है।
ओह my God, मुझे लगा मेरी याद
अभी ये जो इसकी वाइफ है Dilbar की, इसको देख के आप लोगों को लगेगा कि जो मैंने Dilbar का और इसका रिश्ता बताई हूँ तो इसकी वाइफ को देख के तो नहीं लगता कि ऐसा कोई रिश्ता होगा, तो मैं झूठ बोल रही हूँ, मैं वहीं कोई भी कहानियाँ सुना रही हूँ। तो आप लोग ने सऊदी वाला, जब ये सऊदी गई थी वो वाला आप लोगों ने वीडियोस तो देखा ही होगा ना, तो आप लोगों को सलमा को देख के लगा था क्या कि इसका और असगर का ऐसा कोई रिश्ता होगा? नहीं ना, वो तो अल्लाह ने सलमा के सामने लेकर आ गया, इसके लिए लोगों को पता चल गया, वरना तो वो रिश्ता पता नहीं कहाँ जाके रुकता भी या नहीं रुकता, या तो ज़िंदगी सलमा की ख़राब करके ही रुकता। तो बहुत जल्दी ये ना जो डीडी की दली है ना, ये बहुत जल्दी पछताएंगी। हालांकि इन लोगों को आपस में तो सभी को पता है, क्योंकि डीडी की दल्ली भी चाचा के साथ लगी हुई है, Dilbar तो एक नहीं दस लड़कियों के साथ लगा हुआ है, और कॉल गर्ल का जो काम करता है Dilbar वो अलग से। तो जिसका आदमी कॉल गर्ल का काम करता है उसको वो चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता, तो सितारा के साथ में अफेयर रखने से उसको क्या फ़र्क पड़ेगा। बल्कि ये लोग भूखे नंगे जो फिरते थे, सितारा से रिश्ता रखने की वजह से इनको अच्छे से अच्छा खाने मिल रहा है, घूमने मिल रहा है, पहनने मिल रहा है, घर हो गया, तो फिर वो क्यों बोलेंगी। वो तो ऐसे भी उसका हस्बैंड दलाली करता है तो वो नहीं बोलती, तो इतना सब मिलने के बाद वो क्यों बोलेंगी, वो तो चुपचाप से ही रहेंगी ना। तो समझ गए आप लोग के फातिमा क्यों चुप रहती है, ये सब हो रहा है फिर भी। से ये डीडी के लिए अच्छे से तैयार भी हुई थी कल, दुल्हन बनी थी पूरी, लेकिन इसने ये नहीं बताया ना कि मैं डीडी के लिए बन रही हूँ। और कह दी कि आज हमारा फ़ोटो शूट भी है, और फिर कह रही है पता नहीं काय का है, क्योंकि इसको क्या करने का है, लोग को काय का भी करे, निकाह का करे, वलीमे का करे, मायो मेहंदी का करे, कुछ भी करे, बस इसको तो दुल्हन बन के पेश होना था।
इसके लिए इसने कह दिया पता नहीं काय का है मगर शूट है। वाह भाई वाह, सीधे सीधे बता देती ना कि डीडी दल्ले के लिए रेडी हो रही थी, जो कि बड़ी एक्साइटेड थी तू मिलने जाने के लिए, रेडी होने के लिए। बट कोई बात नहीं, proof तो तुम लोग ही ले आते हो ना, कभी कभी एकदम जल्दी, कभी कभी कुछ टाइम के बाद, लेकिन आते तो ज़रूर है proof. और थोड़े बहुत ये बेवकूफ़ी में अपने ही वीडियो में खुद ही दे देती है। जैसे कि डीडी आया इसके घर आटा देने के बहाने, तो आप लोगों ने इसकी खुशी देखी थी? कभी वो खुशी आप लोगों ने गोचों के लिए नहीं देखी होगी जितनी खुशी ये डीडी के लिए दिखा रही थी। इतनी खुशी कभी ये Babar के लिए नहीं दिखाती है, ना Babar का कभी चैनल, ना कोई वीडियो लगाती है, और ना ही तो Babar के लिए इतना एक्साइटेड होती है जितना ये डीडी के लिए होती है। तो अब ये खुद ही proof देते हैं तो हम क्या करें,
बार बैठ के बातें कर रहे हैं। अम्मा अभी चाय लेके जा रही हैं, चाय और बिस्कुट।
क्या कर सकते हैं। अम्मा को इज्जत वहाँ पे मिल रही थी तो अम्मा को भी इज्जत नहीं चाहिए थी। अम्मा को सितारा ने बनाई बेवकूफ़ के आ जाओ, चौबीस घंटे की मैड में रख नहीं सकती, पैसे की वजह से नहीं, काले करतूतों की वजह से। फिर दूसरों को पता चल जाती है काले करतूत कर रही है सितारा, इसके साथ सो उसके साथ सो। और अब बड़ा घर लिए तो किस लिए लिए भाई, ताकि ज़्यादा यहाँ वहाँ नहीं जाना पड़े, कस्टमर घर पे ही आ जाए। और घर पे जब डिफरेंट डिफरेंट मुँहों के <clears throat> आदमी आएंगे जाएंगे तो जाहिर सी बात है ना कि जो नौकर रहेंगी अगर देख ली तो फिर बातें होगी, फिर कोई इसे करेगा ब्लैकमेल, फिर इसे पैसा भी देना पड़ेगा। इससे बेहतर है कि मैं इंपोर्ट करके अम्मी को ही बुला लूँ और मैं मस्त मज़े से कॉल गर्ल का काम भी करूँगी और मेकअप बनाऊँगी, मतलब शूट वगैरह का झूठ बोल के ड्रामे करके अपने गंदे कामों में लगी रहूँगी। और अम्मी हैं कि सारी दुनिया की आओ भगत में लगे रहेंगी। अम्मी चाय बना बना के लोगों को नाश्ते करवाएंगी, अम्मी बर्तन धोएंगी और अम्मी करेंगी फुल टाइम मेड का काम। क्या कर सकते हैं, अम्मी के ऊपर भी तरस नहीं खाने का है, क्योंकि पब्लिक बड़ा चिल्ला रही है, क्यों तरस खा रहे हो तुम लोग, क्योंकि लोगों के पैर पे कुल्हाड़ी गिरती है ना, अम्मी ने कुल्हाड़ी पे पैर दे मारा है, तो अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, सिंपैथी देना भी नहीं बनता। जो हो रहा है सही हो रहा है, जिनको इज्जत राज नहीं आती उनके साथ में यही होता है। बड़ी बड़ी बातें करके अम्मी को बुलाई थी, याद है ना आप लोगों को, अम्मी की तबीयत ठीक नहीं रहती, अम्मी की मैं सेवा करूंगी, अम्मी को मैं एक काम नहीं करने दूंगी, अम्मी की दवाई करवाना है, ये करना है, वो करना है। और दो दिन अम्मी की इज्जत की बिठाई, एक दिन खुद पकाई, दूसरे दिन फारूक ने पकाया, अम्मी सोफे पे दिखाई दी। अब अम्मी ट्रे लेके पूरे घर में घूमती हुई दिखाई देती है। तो सारी की सारी हकीकत सामने आ गई और जो इतने बड़े बड़े धसोले मारी थी ना वो सारे फूस हो गए। इसी तरह तुमने जो सच्चाई छुपाई थी ना वो आ गई सामने कि अम्मी की तुमने क्या इज्जत की, क्या औकात पे रखा है ना, और क्यों बुलाया था, क्या करवा रही हो, सारा कुछ दिख रहा है पब्लिक को। वेरी गुड। अच्छा, आप लोगों ने ध्यान दिया होगा कि ये क-, तकरीबन दो चार दिन से सिर्फ और सिर्फ शूट करवा रही है, कभी नकली नेल्स लगाती है, कभी नेल पेंट लगाती है और बोलती है पूरा पूरा दिन इसी में चला जा रहा है। मतलब पहले ये सब करना, फिर शूट के लिए जाना, फिर वहीं से मुँह काला करने चली जाती है। तो आप लोग ये सोचे कि इसने जो चैनल के लिए चैलेंज लिया था उसको तो इसने नहीं छोड़ा, लेकिन नमाज के लिए जो चैलेंज लिया था वो कहीं पे भी पूरा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। तो हुई ना खाली बड़ी बड़ी बातें, जब नहीं होता है तुमसे तो क्यों सिंपैथी लेती हो, कितने गेम खेलोगी अल्लाह के नाम पे। और ये सब करके तुमको लगता होगा कि मैं अब ये बोल दूंगी कि मैंने तो मेकअप उतार के फिर नमाज़ पढ़ने चली गई थी, तो रहने दो, तुम कितनी ज़्यादा फुर्तीली हो ना पता है। तुम शो-, शूट वगैरह करके फिर मुँह काला करने जाना और नेल पेंट लगे रहना, नेल लगे रहना, पूरा पूरा दिन रात तक के तेरे हाथ में नेल देखे गए तो, और नेल पेंट भी देखी गई है। तो झूठ तो ये बोलना ही मत कि शूट हो गया था उसके बाद में फिर मैंने मुंह वूह अपना जो कुत्ते जैसा साफ करके और फिर मैं गई थी नमाज़ पढ़ने, तो ये तो बोलना ही मत, बिल्कुल भी मत बोलना। अच्छा, जो मैंने कहा ना कि नमाज का ये बहाना करती है कि हाँ मैं मेकअप उतारने के बाद में पढ़ लेती हूँ, आजकल याद है आप लोगों ने ध्यान दिया होगा कि सबा की तरह सेम दुपट्टा लेके और कोशिश कर रही है कि सर पे दुपट्टा लेके घूमूं, और जब बात आती है नमाज की तो ये झूठ बोल देती है कि मैंने नमाज़ पढ़ ली और लिपस्टिक लगी हुई होती है। तो ये पिक्चर देखिए, जो मैंने बोली ना कि नेल पॉलिश इसके हाथ में ना रात तलक के होती है, तो इसका हाथ चेक करें, नेल पेंट अभी भी लगी हुई है। मतलब कि ये साफ साफ झूठ बोलती है, ये ड्रामे करती है झूठ बोल के कि मैंने नमाज़ पढ़ ली है। ये नमाज़ पढ़ती ही नहीं है और मुझे लगता है इसको आती भी नहीं है पढ़ने, क्योंकि जो इंसान पढ़ता है ना तो उसको आती है, इसको आती भी नहीं है। आप लोगों ने नोट किया होगा ना इस बात को, मुझे कमेंट में भी आया था, बहुत जने ने नोट किया था कि इसको नमाज ही नहीं आती है पढ़नी, तो ये कहाँ से पढ़ेंगी। अब इसके डाई हार्ट जो फैन है वो कहेंगे कि निकाल दिया होगा नेल पेंट ये वो। इसके लिए मैं ये पिक्चर दिखा रही हूँ कि ये शूट के टाइम पे जो नेल पेंट इसको लगाया गया था ना, तो इसका हाथ गौर से देखिए, वही नेल पेंट लगी हुई है। तो प्लीज़ थोड़ा सी है ना गौर भी किया करो, सिर्फ और सिर्फ बहरों की तरह पागलों की तरह सुन के बेवकूफ़ मत बना करो। खैर इनको समझाना मतलब अंधे के आगे रोना और अपनी आंखों की रोशनी खोना, वो हिसाब है। खैर हम इनके लिए दुआएं कर सकते हैं कि अल्लाह इनको हिदायत दे, इनकी आंखें खुले जैसे बहुत से लोगों की खुली है। हाँ, तो जो अभी भी आते हैं ना कमेंट करने, उनकी भी आंखें खुले और ये फ्रॉड औरत से ये लोग बच जाए। अच्छा, ये कितनी बड़ी फ्रॉड है, इसने अभी कल ही एक बड़ा कांड किया है, मैंने सोची वो भी आप लोगों के साथ में शेयर कर दूं। और ये वीडियो मैंने पूरा कंप्लीट कर चुकी थी, इसके बाद ये बात पता चली है तो मैं सोची ये बात भी आप लोगों से शेयर करूं और आप लोगों को बताऊं कि ये कितनी बड़ी फ्रॉड है। तो हुआ कुछ यूं कि जो कल इसका फ़ोटोशूट हुआ, आ, वो फ़ोटोशूट पे इसने ये ड्रामा किया कि जब पूरी रेडी हो गई तो इसने मना कर दिया कि फ़ोटो आप लोग खुद मत लो, अपने अपने मोबाइल से कैमरामैन को बुलाओ। और जब कैमरामैन आया है तो उसने ये मना कर दिया कि कैमरे से फ़ोटो मत लो और मोबाइल से फ़ोटो क्लिक करो। और फिर ये मना कर दिया कि कोई भी मोबाइल से फ़ोटो नहीं लेगा, सिर्फ और सिर्फ मेरे मोबाइल से फ़ोटो ली जाएंगी। और उन लोग शर्म शर्म में इसकी इज्जत रखते हुए कुछ भी नहीं बोले और इसको ये बोले कि ठीक है मैम आप फिर शेयर कर देना। और इसके मोबाइल से सारी की सारी फ़ोटो क्लिक की गई। उसके बाद में फिर इन लोगों ने कहा कि फ़ोटो को शेयर कर दें, तो इसने कहा हाँ मैं करती हूँ, थोड़ा मैं मेकअप वेकअप निकाल लूँ, मैं फ्री होके आप लोगों को सेंड करती हूँ। उसके बाद में लोग एड़ी रगड़ रगड़ के रह गए हैं, लेकिन ये औरत ने फ़ोटो नहीं शेयर की, ना ही उनका कॉल अटेंड कर रही है, ना ही तो उनको कोई रिप्लाई दे रही है। ऐसे बहुत मतलब घंटों तलक चला, अभी तलक दिए नहीं दिए वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये सब फ्रॉड करने की क्या ज़रूरत है, आप लोग खुद सोचें। अगर उन लोगों ने मेहनत की है, टाइम दिया है, अपना आ, सामान दिया है, जैसे कि कपड़ा है, मेकअप, ज्वेलरी वगैरह, इतना टाइम दे के ये भूतनी को, चुड़ैल को तैयार किया, तो उन लोगों को क्या चाहिए था बदले में? फ़ोटो ही तो चाहिए था, और इसने फ़ोटो तक के नहीं दी। अब इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है कि इसको हर चीज़ खुद के ही अकाउंट पे पहले डालनी होती है ना, तो हो सकता है इसने सोचा होगा कि नहीं पहले मेरे इंस्टाग्राम पे डलेगा, मुझे पहले लाइक वगैरह सब आ जाए, उसके बाद में फिर मैं किसी को दूंगी। तो ये थी इसकी असली कहानी। इसने ऐसे करके वो फ़ोटोशूट जिसने भी किया ना, उन लोगों को इसने किया है ब्लैकमेल। अब ये सब इसकी जो गंदी सोच है और ब्लैकमेलर औरत है ये। अब पता नहीं फ़ोटो बाद में दी नहीं दी, लेट नाइट तो हमें यही बात पता चली कि वो लोग मरे जा रहे हैं, पूरे ख़ानदान को कॉल कर रहे हैं कि सितारा को कहो कि फ़ोटो दे दे। हम लोगों ने फ़ोटो के लिए ही इतनी मेहनत की थी ताकि हम हमारे जो साइट है इंस्टाग्राम वगैरह वहाँ पे हम प्रमोशन कर सकें। तो ये बात पता चली थी। अब देखते हैं देती है नहीं देती है या क्या करती है, जो भी होगा आगे आपके साथ में शेयर करेंगे। खैर ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना यार, लाइक कर देना प्लीज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।